Isuzu कंपनी की आज हमारे सामने V cross वेरिएंट खड़ा है, जिसका मॉडल है Z Prestige four into four. इसमें पांच मॉडल देखने के लिए मिलते हैं और ये इसका Z variant, इसका टॉप वेरिएंट है, जिसकी कीमत बत्तीस लाख के करीब होती है। और इसमें आपको काफ़ी सारे फंक्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। एक मल्टीपर्पज़ SUV होने वाली है। जब आप इसको देखेंगे तो फ्रंट का लुक देख सकते हैं, साइड का प्रोफाइल देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम आपको देखने पर लगेगा। एक हैवी बल्कि लुक में ये आती है। फ्रंट का डिज़ाइन आप देखेंगे तो यहाँ पर इसके टॉप एंड वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं projector lights, LED, DRLs, दो सौ बीस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस। यहाँ पर जब आप इसका डिज़ाइन देखेंगे तो ओवरऑल जो फ्रंट का डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया होने वाला है। यहाँ पर आपको फॉग लैंप देखने के लिए मिल जाएंगे कुछ इस तरीके से। Isuzu की यहाँ पर बैचिंग होने वाली है। और फ्रंट का जब आप डिज़ाइन देखेंगे तो ब्लैक कलर के यहाँ पर ग्रिल है, कुछ ज़्यादा प्रीमियम आपको देखने पर नहीं लगेगी। डिज़ाइन ओल्ड की ही तरह है, लेकिन न्यू वेरिएंट में लॉन्च किया है। एक अपने बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए ये गाड़ी जानी जाती है और मल्टीपर्पज़ है, यानी कि आप इसको काफ़ी सारे पर्पस में यूज़ कर सकते हैं। फोर व्हील ड्राइव होने वाली है। साथ में यहाँ पर अगर हम इसके टायर वगैरह की बात कर लें तो इसका यहाँ पर आपको फ्रंट का जो टायर है वो मिलता है दो सौ पचपन, साठ और अठारह इंची का। और फ्रंट में आपको independent double wishbone coil suspension देखने के लिए मिल जाएंगे, डायमंड कटर एलॉय व्हील। और यहाँ पर आपको डिस्क प्लेट मिलती है जो यहाँ पर फ्रंट में देखने के लिए मिलेगी, रियर में डिस्क प्लेट देखने के लिए नहीं मिलेगी। ORVM आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको टर्न ऑन इंडिकेटर ORVM में देखने के लिए मिल जाएंगे। V cross की यहाँ पर बैचिंग है, क्रोम की थोड़ी सी डोर हैंडल में डिजाइन होने वाली है, कटर एलॉय व्हील और soft ride leaf spring suspension इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे।
डायमंड।
फोर इंटू फोर की यहाँ पर बैचिंग होने वाली है। साथ में पचपन लीटर के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ आती है। पीछे में ड्रम ब्रेक है, साइड डिस्क प्लेट लगा देते तो और भी ज़्यादा बेटर हो जाती इसकी ब्रेकिंग की कंट्रोलिंग। यहाँ पर फोर पॉइंट फोर की बैचिंग होने वाली है, रियर में Isuzu की बैचिंग है और साथ में डी मैक्स का यहाँ पर लोगो है, क्योंकि डी मैक्स ही है इस ब्रांड का जो मॉडल है इसका नाम। और यहाँ पर Z Prestige यानी कि इसका टॉप वेरिएंट है। पीछे में क्रोम की डिज़ाइन है। और यहाँ जब आप इसका ये खोलेंगे कुछ इस तरीके से बूट दो सौ पंद्रह लीटर के करीब बूट स्पेस होने वाला है। और इसको आप ऊपर में बॉडी लगवा सकते हैं, यानी कि ऊपर में भी आप काफ़ी सारे, जैसे कि अगर आप टूरिंग वगैरह पे जाते हैं तो ऊपर कैंपिंग वगैरह की भी सुविधा इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो इसी हिसाब से ये SUV डिज़ाइन की जाती है साथियों। साथ में इसका पीछे का अगर हम स्पेस देखते हैं तो यहाँ पर पीछे में भी आपको आसानी से दो लोग, तीन लोग यहाँ पर बैठ पाएंगे। दो हेडरेस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, सिंगल आर्म रेस्ट इसमें होने वाला है। साथ में कैबिन में अच्छा खासा स्पेस है, क्योंकि स्पेसियस है, अच्छा खासा स्पेस को ध्यान में रखते हुए टारगेट करते हुए बनाई है। गेट हैंडल में बात कर लें तो यहाँ पर आपको पावर विंडो के स्विच देखने के लिए मिल जाएंगी। क्रोम डिज़ाइन में डोर हैंडल्स होने वाले हैं और साथ में रियर फ्रंट का जो प्रोफाइल है वो काफ़ी बढ़िया होने वाला है। साथ में ओवरऑल कर्व वेट की बात कर लें तो उन्नीस सौ पचपन के जी गाड़ी का कर्व वेट होने वाला है। एक बार इसका हम आपको फ्रंट का और साइड का प्रोफाइल दिखा देते हैं तो कुछ इस तरीके से होने वाला है। ओवरऑल इसकी हाइट अठारह सौ पचपन एम एम की, विड्थ अठारह सौ अस्सी और लेंथ तिरपन सौ बत्तीस एम एम की होने वाली है। जब आप इसको खोलेंगे तो यार लुक्स देख सकते हैं आप, इसका इंटीरियर भी बढ़िया होने वाला है। यहाँ से जब आप इसमें बैठेंगे तो यहाँ पर फुल्ली डिजिटल देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर इतनी प्राइस में फुल्ली डिजिटल होता तो और भी ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता था, लेकिन यहाँ पर देखिए जब आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको एनालॉगिक और डिजिटल मीटर देखने के लिए मिलेगा।
जिसमें
काफ़ी सारी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन बता देगा। फिर चाहे हम राइडिंग मोड्स की बात कर ले, हिल असिस्टेंट, यहाँ पर E S P, A B S, E B D वगैरह सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। और साथ में यहाँ पर देखिए आप 220 तक की स्पीड बता रहा है, जो लगभग 160 तक तो चली ही जानी चाहिए, क्योंकि पावरफुल इंजन होने वाला है इसमें। इसमें लगभग एक 1900 सीसी का इंजन दिया है कंपनी ने। साथ में यहाँ पर देखिए स्टीयरिंग माउंटेड की है और यहाँ पर आप देख सकते हैं लेग रूम काफ़ी बढ़िया है। साथ में सेवन इंचेस का यहाँ पर एक म्यूजिक प्लेयर देखने के लिए मिलेगा, एंड्रॉयड ऑटो कारप्ले जिसमें वॉइस कमांड भी आपको सपोर्ट कर देखने के लिए मिल जाएगा, ऑक्सी एम एफ एम वगैरह भी मिल जाएगा। यहाँ पर ऑटोमेटिक एसी क्लाइमेट कंट्रोल है और यहाँ पर ऑटोमेटिक ही ट्रांसमिशन होने वाला है, मैनुअल मॉडल भी मिल जाता है हालांकि इसमें। और यहाँ से आप इसके राइडिंग मोड्स और फोर बाई फोर, यहाँ पर देखिए आर्मरेस्ट में भी स्पेस है, आर्मरेस्ट आगे पीछे नहीं होगा और साथ में ग्लव बॉक्स में भी स्पेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से होने वाला है इसका इंटीरियर, प्रीमियम इंटीरियर है। ऊपर में आपको केबिन की लाइट और यहाँ पर आपको सन ग्लास होल्डर भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाड़ी में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। हालांकि थोड़े से फीचर को और भी ज़्यादा इन्हेंस करना चाहिए था, लेकिन प्लेन और बिल्ड क्वालिटी मजबूत करने के लिए ही ये ब्रांड जानी जाती है अपने हैवी बिल्ड क्वालिटी के लिए और अपनी मल्टीपर्पज़ SUV और ख़ासकर कमर्शियल के लिए भी जानी जाती है। और 55 लीटर का फ्यूल टैंक इसमें देखने के लिए मिलता है, जिसमें लगभग आपको 18 तक का माइलेज देगा। एक बार हम आपको इसका बॉनेट खोल के इसकी मजबूती दिखाते हैं और इसका इंजन दिखाते हैं। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो एक टर्बो चार्ज इंजन है जो लगभग 1900 सीसी का है, फोर सिलेंडर फोर ब्लेब होने वाला है। टर्बो चार्ज इंजन है, एक सौ इकसठ बी एच पी की पावर, तीन सौ साठ एन एम का टॉर्क देगा। ऑल व्हील ड्राइव यानी कि four W D six transmission के साथ आता है और यहाँ पर एक पावरफुल इंजन होने वाला है और खासकर यार अपनी परफॉर्मेंस और अपने टॉर्क के लिए जाना जाता है। तीन सौ साठ एन एम का टॉर्क ये महज दो हज़ार आर पी एम पर इंजन पकड़ लेता है, इसीलिए खासकर ऑफ रोडिंग के लिए और हिल एरिया के लिए खासकर ये जो SUV है वो जानी जाती है। और चौड़े टायर और अपनी मजबूत ग्रिपिंग और पावरफुल इंजन और परफॉर्मेंस और साथ में सेफ्टी के लिए भी जानी। हैवी कमर्शियल यूज़ के लिए इनकी डी मैक्स वेरिएंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा मार्केट में फेमस है और उसी के बिहाफ पर ये V cross भी बनाई है, तो इसीलिए काफ़ी लोगों की पसंद होती है। साथ में एन कैप में इसकी फाइव स्टार रेटिंग है, इसीलिए बेस्ट ऑफ रोडिंग और बेस्ट प्रीमियम SUV भी इसको हम कह सकते हैं, जो काफ़ी सारे पर्पज़ से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। खैर, क्या आपको ये गाड़ी पसंद आ रही है और क्या आपकी इजुजू या इस तरीके की V cross वाली गाड़ी पसंद है आपको कमेंट में ज़रूर बताना यार। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।